हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा 10 भूगोल विषय के तहत आज हम आपके अध्याय 3, जिसका नाम है जल संसाधन, के समस्त अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। इससे पहले हमने आपके अध्याय 1 और अध्याय 2 के समस्त अभ्यास प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। साथ ही साथ आपके गणित और विज्ञान विषय की क्लासेस भी चल रही है, वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं और यहाँ पर हम बात करेंगे अध्याय 3 के अभ्यास प्रश्नों की। देखें, पहला प्रश्न है जो आपके सामने बहुवैकल्पिक प्रश्न है। कौन सा प्रश्न है? बहुवैकल्पिक प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है। देखो, नीचे दी गई सूचना के आधार पर स्थितियों को जल की कमी से प्रभावित या जल की कमी से अप्रभावित में वर्गीकृत कीजिए, है ना। नीचे दी गई सूचना के आधार पर जो इंफॉर्मेशन दी गई है उसके आधार पर जल की कमी से प्रभावित और जल की कमी से अप्रभावित, इसके अंदर आपको क्या करना है, वर्गीकृत करना है। तो यहां पर देखें, अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, अधिक वर्षा और अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र, अधिक वर्षा वाले परंतु अत्यधिक प्रदूषित जल क्षेत्र और कम वर्षा और कम जनसंख्या वाले क्षेत्र। तो यहां पर देखो हमने वर्गीकृत कैसे किया है। जल की कमी से प्रभावित क्षेत्र, जल की कमी से प्रभावित क्षेत्र कौन कौन से हैं? एक तो ख वाला है जिसमें लिखा हुआ है अधिक वर्षा और अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र। यदि वर्षा ज्यादा हो रही है लेकिन जनसंख्या भी बहुत ज्यादा है तो वो जल की कमी से क्या होंगे, प्रभावित होंगे, है ना। तो एक तो ख वाला वाक्य सही है। फिर ग, अधिक वर्षा वाले परंतु अत्यधिक प्रदूषित जल क्षेत्र, कि बारिश तो बहुत ज्यादा हो रही है लेकिन वहां पर जल का प्रदूषण भी बहुत है, तो जल की कमी से वो एरिया भी प्रभावित होगा। फिर आपका घ वाला वाक्य, कम वर्षा और कम जनसंख्या वाला क्षेत्र, वर्षा भी कम हो रही है और जनसंख्या भी कम है तो वो भी जल की कमी से क्या होगा, प्रभावित होगा। फिर बात करें जल की कमी से अप्रभावित क्षेत्र कौन सा होगा, तो अधिक वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र, जहां पर औसत वार्षिक वर्षा बहुत ज्यादा होती है वो वाले क्षेत्र जल की कमी से कैसे होंगे, अप्रभावित होंगे। तो इस तरह यहां पर दिए गए कथनों को हमने दो भागों में बांटा है, जल की कमी से प्रभावित और जल की कमी से अप्रभावित क्षेत्र। आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क नहीं है? यानी इन चारों में से ऐसा कौन सा कथन है जो बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के विपक्ष में है, यानी इसके विरोध में है, वो तथ्य आपको बताना है। तो बहुउद्देशीय परियोजनाएं उन क्षेत्रों में जल लाती है जहां जल की कमी होती है, यह कथन बिल्कुल सही है। बहुउद्देशीय परियोजनाएं जल बहाव को नियंत्रित करके बाढ़ पर काबू पाती है, तीसरा कथन है, बहुउद्देशीय परियोजनाओं से बृहत स्तर पर विस्थापन होता है और आजीविका खत्म होती है। अगला वाक्य, बहुउद्देशीय परियोजनाएं हमारे उद्योग और घरों के लिए विद्युत पैदा करती है। तो इनमें से गलत कथन कौन सा है? तो वो है आपका कथन नंबर ग, कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं से बृहत स्तर पर विस्थापन होता है और आजीविका खत्म होती है। ये बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के विपक्ष में दिया गया तर्क है, ये इसके पक्ष में नहीं है। यानी ये बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं की कमी को उजागर करता है कि इसके नुकसान क्या है। ठीक, आगे बढ़े। यहां कुछ गलत वक्तव्य दिए गए हैं, कुछ गलत कथन दिए गए हैं, इनमें गलती को पहचानना है और फिर दोबारा लिखना है। क्या करना है? गलती को पहचानना है और इन वाक्यों को दोबारा लिखना है। देखो, पहला कथन है, शहरों की बढ़ती संख्या, उनकी विशालता और सघन जनसंख्या तथा शहरी जीवन शैली ने जल संसाधनों के सही उपयोग में मदद की है। शहरों की बढ़ती हुई जनसंख्या, उनकी विशालता और सघन जनसंख्या तथा शहरी जीवन शैली ने जल संसाधनों के सही उपयोग में मदद की है। क्या यह कथन सही है? तो इसको हम कुछ अलग बदल कर कैसे लिखेंगे? ये कुछ गलत है। इसको लिखेंगे कि शहरों की बढ़ती संख्या, उनकी विशालता और जगन सघन जनसंख्या तथा शहरी जीवन शैली ने जल संसाधनों के सही उपयोग में क्या की है? बाधा डाली है। इससे जल संसाधनों का क्या हो रहा है? दुरुपयोग हो रहा है। दूसरा कथन है, नदियों पर बांध बनाने और उनको नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव और तलछट बहाव प्रभावित नहीं होता है। तो इसको हम सही कैसे लिखेंगे कि नदियों पर बांध बनाने और उनको नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव कैसा होता है? अवरुद्ध होता है, रुक जाता है, जिससे तलछट बहाव क्या हो जाता है? कम हो जाता है। तो इस तरह हमने इन गलत दिए गए व्यक्तित्वों को सही करके वापस लिखा है। आगे बढ़े, चौथा है, यहां कुछ गलत व्यक्तित्व दिए गए हैं, इनमें गलती को पहचाने और दोबारा लिखे। यानी इसी तीसरे प्रश्न के ग और घ भाग है। टोटल इसमें चार प्रश्न दिए गए हैं। तो देखो, ग वाला कथन क्या है? यह कथन दिया हुआ है कि गुजरात में साबरमती बेसिन में सूखे के दौरान शहरी क्षेत्रों में अधिक जल आपूर्ति करने पर भी किसान नहीं भड़के। तो इसका सही रूप क्या होगा कि गुजरात में साबरमती बेसिन में सूखे के दौरान शहरी क्षेत्रों में अधिक जल आपूर्ति करने पर किसान क्या उठे? भड़क उठे। फिर ग कथन है, आज राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध पेयजल के बावजूद छत वर्षा जल संग्रहण लोकप्रिय हो रहा है। तो इसका सही रूप क्या है कि आज राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध पेयजल के कारण छत वर्षा जल संग्रहण की लोकप्रियता क्या हो रही है? धीरे धीरे कम हो रही है, है ना। तो यहां पर जो गलत कथन दिए गए थे उनको हमने सही करके दोबारा लिखा है।
आगे बढ़े, दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 30 शब्दों में देने हैं। कितने शब्दों में? 30 शब्दों में। पहला प्रश्न है, व्याख्या करें कि जल किस प्रकार नवीकरण योग्य संसाधन है। व्याख्या करनी है कि जो जल है वो किस प्रकार नवीकरण योग्य संसाधन है। तो जल एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है, क्योंकि इसका कारण क्या है कि जल को एक बार प्रयोग करने पर यह कभी भी समाप्त नहीं होता। हम इसका बार-बार प्रयोग कर सकते हैं, मतलब इसकी जो पुनः पूर्ति है वो क्या है, संभव है। जैसे उदाहरण की बात करूं, जल का प्रयोग यदि उद्योगों में या घरेलू कामकाज में किया जाता है तो इससे जल क्या हो जाता है, दूषित तो हो जाता है, किंतु वो जल समाप्त नहीं होता और इस जल को साफ करके फिर से इस्तेमाल करने योग्य बनाया जा सकता है। इस वजह से जल एक प्रकार का नवीकरण योग्य संसाधन है। इसका जल चक्र लगातार चलता रहता है, ये कभी भी समाप्त नहीं होता है। दूसरा प्रश्न है, दूसरे का दूसरा, जल दुर्बलता क्या है और इसके मुख्य कारण क्या है। जल दुर्बलता क्या है और इसके कारण क्या है। तो देखो, जल दुर्बलता का मतलब क्या है कि आवश्यकता की तुलना में स्वच्छ जल की कमी होना। जितनी जल की हमारे आवश्यकता है उसकी तुलना में स्वच्छ जल की मात्रा में कमी होना क्या कहलाएगा, जल दुर्बलता। जैसे हमें जरूरत है समझ लीजिए एक दिन में 100 लीटर की, लेकिन हमें मिल रहा है समझ लीजिए 50 लीटर, है ना। तो ये क्या है, ये जल की कमी है, जल की दुर्बलता है। अब इसके कारण भी बताने हैं कि जल दुर्बलता के कारण क्या है। यानी धीरे धीरे स्वच्छ जल की जो कमी हो रही है, शुद्ध पेयजल की कमी हो रही है, इसके पीछे कारण क्या है। देखो, पहला कारण है अत्यधिक और बढ़ती हुई जनसंख्या, अत्यधिक तेज गति से बढ़ती हुई जनसंख्या। दूसरा, जल का असमान वितरण। तीसरा, वर्षा की कमी। चौथा, जल का अतिदोहन यानी आवश्यकता से अधिक उपयोग। फिर अगला, औद्योगिकरण और शहरीकरण में तेजी से होती हुई वृद्धि। ये कुछ प्रमुख कारण है जल की दुर्बलता के। आगे बढ़े, तीसरा प्रश्न, बहुउद्देशीय परियोजनाओं से होने वाले लाभ और हानियों की तुलना करो। बहुउद्देशीय परियोजनाओं से कौन-कौन से लाभ हो रहे हैं और क्या-क्या हानियां हो रही है, इनके बारे में हमें बताना है। तो पहले बात करते हैं बहुउद्देशीय परियोजनाओं से लाभ की, कि इनसे क्या-क्या फायदे हो रहे हैं। तो पहला फायदा है सिंचाई सुविधा पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो रही है, विद्युत उत्पादन हो रहा है, घरेलू और औद्योगिक उपभोग के लिए जल की आपूर्ति पर्याप्त मात्रा में मिल रही है, बाढ़ पर नियंत्रण स्थापित हो रहा है, मनोरंजन यानी नौकायान या दूसरी जो एक्टिविटी होती है उससे उनको वहां पर करके वहां से अच्छी खासी इनकम भी हो रही है, यानी पर्यटन के रूप में भी इस्तेमाल किया जा रहा है। आंतरिक नौ संचालन और मत्स्य पालन, मछली पालन भी किया जा रहा है। ये सब इसके क्या है, लाभ है। सिंचाई सुविधा उपलब्ध हो रही है, विद्युत उत्पादन हो रहा है, घरेलू और औद्योगिक उपयोग के लिए जल आपूर्ति पर्याप्त मात्रा में मिल रही है, बाढ़ पर नियंत्रण हो रहा है, मनोरंजन के साधन के रूप में विकसित हो रहा है, आंतरिक नौका संचालन की सुविधा हो रही है और मत्स्य पालन यानी मछली पालन किया जा रहा है। ये सब इसके फायदे हैं। अब बात करें हानियों की, तो लोगों का विस्थापन होना, यानी जब एक जगह बहुत बड़ा समझ लीजिए बांध बन रहा है तो वहां पर पहले से जो लोग रह रहे थे या उसके आसपास जो लोग रह रहे थे वो वहां से क्या हो जाते हैं, विस्थापित हो जाते हैं, उन्हें वहां से हटाना पड़ता है, तो लोगों का विस्थापन होना। नदी जलीय आवासों में भोजन की कमी होना, धीरे धीरे जल में रहने वाले जो जीव हैं उनके लिए भोजन की कमी होती है और वहां पर जो वनस्पति थी या जो पेड़ पौधे थे वो धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं। जलाशय की तली में तलछट का जमा हो जाना, प्राकृतिक बहाव, पानी का जो प्राकृतिक बहाव था वो क्या हो जाता है, रुक जाता है। ये सारी समस्या क्या होती है, उत्पन्न होती है। तो हम कह सकते हैं कि जिस तरह एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, ठीक उसी तरह बहुउद्देशीय परियोजनाओं के भी जहां लाभ है वही इसकी कई हानियां भी देखने को मिलती है। आगे बढ़े, तीसरे का पहला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में देने हैं। राजस्थान के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल संग्रहण किस प्रकार किया जाता है, व्याख्या कीजिए। राजस्थान के अंदर जो अर्ध शुष्क क्षेत्र है, जहां पर बहुत कम बारिश होती है, वहां पर वर्षा के जल संग्रहण के लिए किन तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में बताना है। तो देखें, राजस्थान के राजस्थान के अर्ध शुष्क और शुष्क क्षेत्रों में खेतों में वर्षा के जल को एकत्रित करने के लिए गड्ढे बनाए जाते थे, जिससे भूमि की सिंचाई की जा सके और वहां पर जो संरक्षित जल है उसको कृषि के काम में प्रयुक्त किया जा सके। तो राजस्थान के जैसलमेर में खादीन या जिसे खड़ीन भी कहते हैं और अन्य क्षेत्रों में जोहड़ इसके क्या है, उदाहरण है। राजस्थान के जैसलमेर जिले में जो इस प्रकार की संरचना होती है उसे खादीन अथवा क्या कहा जाता है, खड़ीन कहा जाता है। और जो राजस्थान के अन्य क्षेत्र है वहां पर वर्षा के जल को एकत्रित करने की जो ये विधि या तरीका है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं जोहड़। क्या कहते हैं, जोहड़ कहते हैं। देखिए यहाँ पर जो ऊपर आपके सामने चित्र दिख रहा है, पहला चित्र ये क्या है, ये आपके खादीन का है और जो दूसरा चित्र है वो किसका है, आपके जोहड़ का है। ठीक, अब देखो दूसरे और तरीके क्या है, टांका और भूमिगत टैंक। राजस्थान के अंदर खादीन और जोहड़ के अलावा दूसरे तरीके क्या है, वो है टांका और भूमिगत टैंक। तो राजस्थान के अर्ध शुष्क और शुष्क क्षेत्रों में विशेष रूप से बीकानेर, फलोदी और बाड़मेर में लगभग प्रत्येक घर में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टांका हुआ करते थे। इनका आकार एक बड़े कमरे के समान होता है। फलोदी के एक घर में 6.1 मीटर गहरा, 4.27 मीटर लंबा और 2.40 मीटर चौड़ा टांका हुआ करता था। टांका या सुविकसित सत वर्षा जल संग्रहण तंत्र का अभिन्न हिस्सा होता है, यानी छत के माध्यम से जो पानी इकट्ठा होता है उसको इस टांके के अंदर जमा किया जाता है, जिससे मुख्य घर अथवा आंगन के अंदर बनाया जाता है। यानी इस भूमिगत टांके का निर्माण घर के आंगन में अथवा मुख्य घर मुख्य घर के अंदर किया जाता है। ये घरों की ढलवा छतों से पाइप के द्वारा जुड़े होते हैं और छत से वर्षा का जल इन नलों से होकर भूमिगत टांके तक पहुंचता है। यानी छत के ऊपर का जो पानी है वहां पर पाइप को जोड़ दिया जाता है और पाइप के माध्यम से ये पानी इन टांकों के अंदर पहुंचता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि राजस्थान के अंदर जो अर्ध शुष्क और जो शुष्क क्षेत्र हैं वहां पर वर्षा के जल को इकट्ठा करने के लिए या तो खादीन या जोहड़ या फिर भूमिगत टांके का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, आगे देखो तीसरे का दूसरा प्रश्न, परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों को आधुनिक काल में अपनाकर जल संरक्षण एवं भंडारण किस प्रकार किया जा रहा है? परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों को आधुनिक काल में अपना करके जल संरक्षण और भंडारण किस प्रकार किया जा रहा है? यानी पुराने समय में वर्षा के जल को इकट्ठा करने के लिए जिन तरीकों का इस्तेमाल किया जाता था उन तरीकों का इस्तेमाल आज के जमाने में किस प्रकार करके वर्षा जल को संग्रहित और भंडारण किया जा रहा है। तो देखें, भारत में प्राचीन काल से ही वर्षा के जल संग्रहण की क्या रही है, परंपरा रही है। तत्कालीन समय में जल संग्रहण के उन्नत तरीकों के प्रमाण भी मिलते हैं। उस समय नहरों, तालाबों, टैंकों तथा बावड़ियों आदि के रूप में जल को संग्रहित किया जाता था। आधुनिक काल में भी जल संग्रहण की इन पद्धतियों के द्वारा निम्न प्रकार से जल संरक्षण और भंडारण किया जा रहा है। यानी जिस तरह पुराने जमाने में नहरों, तालाबों, टैंकों अथवा बावड़ियों के माध्यम से जल को इकट्ठा किया जाता था, उनमें से कई सारे ऐसे तरीके हैं जिनका उपयोग आज भी वर्षा के जल को संग्रहित करने के लिए किया जाता है। देखो वो तरीके कौन-कौन से हैं, जैसे पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में लोगों ने गुल अथवा कुल पश्चिमी हिमालय जैसी वाहिकाएं, यानी पश्चिमी हिमालय के अंदर जो पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्र है वहां पर लोगों ने गुल अथवा कुल जैसी वाहिकाएं नदी की धारा का रास्ता बदलकर खेतों में सिंचाई के लिए बनाई गई है। राजस्थान में वर्षा के जल को कृत्रिम रूप से छत के वर्षा जल को कृत्रिम रूप से विकसित कुओं अथवा टांकों में जमा कर लिया जाता है। वर्तमान समय में भी ये तरीके कारगर हैं। फिर पश्चिम बंगाल में बाढ़ के मैदान में लोग अपने खेतों की सिंचाई के लिए क्या बनाते हैं, बाढ़ जलवाहिकाएं बनाते हैं, है ना। इसी तरह शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में खेतों में वर्षा जल को एकत्रित करने के लिए बहुत बड़े गड्ढे बनाए जाते हैं ताकि जल को सुरक्षित करके खेती के काम में लिया जा सके। राजस्थान के जैसलमेर में खादीन और अन्य क्षेत्रों में जोहड़ इसके क्या है, उदाहरण है। फिर इसी तरह आधुनिक काल में बेकार पड़े कुओं और हेडपंप के माध्यम से भी छत वर्षा जल संग्रहण किया जा रहा है। कर्नाटक के मैसूर जिले में एक सुदूर गांव गंडाथुर में ग्रामीणों ने अपने घरों में जल आवश्यकता पूर्ति हेतु छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था की हुई है।
इसी तरह मेघालय में नदियों व झरनों के जल को बांस द्वारा बने पाइप के द्वारा एकत्रित करने की 200 वर्ष पुरानी विधि आज भी प्रचलित है। लगभग 18 से 20 लीटर सिंचाई वाले पानी बांस पाइप में आ जाता है तथा उसे सैकड़ों मीटर की दूरी तक इन बांस के पाइपों से ले जाया जाता है। अंत में पानी का बहाव 20 से 80 बूंद प्रति मिनट तक कम करके पौधों पर छोड़ दिया जाता है। इसी तरह मेघालय की राजधानी शिलोंग में वर्षा जल संग्रहण की पद्धति आज भी प्रचलित है। इस शहर के लगभग प्रत्येक घर में छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था है। घरेलू जल आवश्यकता की कुल मांग के लगभग 15 से 25 प्रतिशत भाग की पूर्ति छत के वर्षा जल संग्रहण व्यवस्था से ही होती है। मतलब हम कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जिस तरह पुराने जमाने में वर्षा जल को एकत्रित करने के लिए अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल किया जाता था, उनमें से कई तरीके ऐसे हैं जिनका उपयोग आज भी वर्षा के जल को एकत्रित करने के लिए किया जाता है और ये आज भी हमारे लिए क्या है, ये आज भी हमारे लिए कहीं ना कहीं उपयोगी है। ठीक, तो इस तरह हमने आपके अध्याय 3 जल संसाधन के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं आप सबको ये प्रश्न बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी मेहनत और ये क्लास पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।